The room of many colours, जिसे लिखा था Ruskin bond ने। यह एक शॉर्ट स्टोरी है दोस्तों, जिसमें Ruskin bond ने अपने बचपन की कहानी बताई है कि वो कैसे एक रूम में घुसे जहाँ पे बहुत सारे कलर्स थे और वो कलर्स उस रूम की खिड़कियों पे था। अब Ruskin bond ने वहाँ क्या देखा, कैसा था वो रूम और किसका था वो रूम, हम इस शॉर्ट स्टोरी में देखेंगे जो कि टाइम स्टॉप एट शामली में पब्लिश हुई थी। स्टॉप एट शामली एक बुक है जिसकी समरी हमने इस चैनल में बना रखी है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइम स्टॉप एट शामली भी देखें, वो भी आपको अच्छी लगेगी। तो आइए अब हम रूम ऑफ मेनी कलर्स पे आते हैं। इससे पहले मैं आपको पोएट के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। Ruskin bond, जिनका जन्म हुआ था हिमाचल प्रदेश में 1934 में, ये अपने टाइम के काफ़ी बड़े राइटर हुए। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड 1992 में, पद्मश्री 1999 में और पद्म भूषण भी मिल चुका है 2014 में। जब इनकी पढ़ाई पूरी हो गई थी, ये मसूरी में रहा करते थे और इन्फ्लुएंस हुए थे मुल्क राज आनंद से, राजा रॉ से और आर के नारायण से। आइए अब शुरू करते हैं स्टोरी। कहानी की शुरुआत होती है Ruskin bond जब चार साल के हैं। इस वक्त इनके मम्मी पापा का डिवोर्स हो गया था और ये अपने फादर के साथ रहा करते थे। Ruskin bond अपने फादर के साथ रहा करते थे और उनके फादर टीचर थे। वो पढ़ाया करते थे इलाइट क्लास के बच्चों को, यानी कि काफ़ी अमीर दर्जे की जो बच्चे हुआ करते थे उन्हें Ruskin bond के फादर पढ़ाया करते थे और उन्हीं के साथ Ruskin bond भी पढ़ा करते थे। Ruskin bond के मन में जो भी सवाल हुआ करती थी उनके फादर उनका रिप्लाई किया करते थे और Ruskin bond और उनके फादर उसी महल में रहा करते थे जिनके बच्चों को वो पढ़ाया करते थे। इसके अलावा Ruskin bond की एक देखरेख करने वाली आया भी थी। अब उनकी जो केयर टेकर थी वो उनका अच्छे से ध्यान रखा करती थी और एक गार्डनर भी था जिसका नाम था दुखी। अब इस गार्डनर का ये काम था कि वो फूलों को सजाता था, फूलों की देखभाल करता था और जहाँ भी ओकेज़न होता था उस महल में तो उसे डेकोरेट करता था। यही यही उस गार्डनर का काम था। Ruskin bond के फादर स्टूडेंट्स को पढ़ाने जाते थे तो Ruskin bond उसी महल में रहा करते थे, क्योंकि Ruskin bond हर वक्त तो नहीं पढ़ सकते थे, इसलिए वो अपने फादर के साथ कभी-कभी जाया करते थे। और जब उनके फादर बच्चों को पढ़ाने जाया करते थे तब वो गार्डन में रह वहाँ खेलते थे और फूलों को देखा करते थे। और उसी महल में दुखी भी रहा करता था, यानी वो गार्डनर था। तो वो एक दिन Ruskin bond के पास आता है और एक गुलदस्ता बनाकर लेकर आता है। Ruskin bond को पूछता है कि क्या तुम ये गुलदस्ता राजकुमारी को दे सकते हो?
Ruskin Bond महज सात साल के थे, इसलिए वो तैयार हो जाते हैं उस गुलदस्ते को रानी को देने के लिए। बॉन्ड उस टाइम केवल सात साल के थे तो वो अपने नन्हे नन्हे हाथों से उस फूल को उठाते हैं। वो बाईस सीढ़ियाँ चढ़कर राजकुमारी तक पहुँचते हैं और उसे वो गुलदस्ता दे देते हैं। अब राजकुमारी को ये लगता है कि Ruskin bond ने उसे इतना खूबसूरत सा गुलदस्ता गिफ्ट किया है तो उन दोनों की दोस्ती हो जाती है। और फिर वो राजकुमारी Ruskin bond को महल के अंदर ले जाती है और अपने कमरे को दिखाती है। Ruskin bond जब राजकुमारी के कमरे को देखते हैं तो वहाँ रंग बिरंगे कई तरह के शीशे लटके हुए थे और उनकी खिड़कियों में भी रंग बिरंगे शीशे लगे हुए थे। ये सब देखकर Ruskin bond कहते हैं कि रानी पागलों वाली हरकत कर रही है, उसके रूम में कई शीशे हैं। इसके बाद Ruskin bond को वहाँ के लोग भी बताते हैं कि रानी काफ़ी ज़्यादा एकांत में रहना पसंद करती है, किसी से मिलती जुलती नहीं है। ये सब सुनकर Ruskin bond के मन में और इच्छा जान गई रानी के बारे में जानने की। वो अपने फादर से पूछते हैं कि क्वीन ऐसा क्यों करती है पापा? तब Ruskin bond के फादर बताते हैं उसे कि रानी जो थी एक गार्डनर, एक मामूली से गार्डनर के प्यार में पड़ गई थी और बाद में वो लोग दोनों एक नहीं हो पाए तो वो रानी जो है उसके ही याद में रहने लगी। अब Ruskin bond पूछते हैं कहीं वो गार्डनर दुखी तो नहीं? फादर कहते हैं मुझे ये सब नहीं पता। Ruskin bond इस पूरी बात को जानने के लिए उस आया के पास गए जो उनका देखभाल करती थी, पर उस आया ने भी Ruskin bond को कुछ ना बताया, क्योंकि वो जानती थी कि सात साल के बच्चे को ये सब बातें बताऊंगी तो वो पूरे महल में कहता फिरेगा और महल की बातें बाहर आ जाएंगी, जिससे मुझे रानी पनिश भी कर सकती है। बॉन्ड को किसी ने नहीं बताया कि आखिर वो रानी ऐसा क्यों करती और वो गार्डनर कौन था। Ruskin bond ये कभी नहीं जान पाए, पर उन्हें एक जानकारी मिली कि वो गार्डनर अब मर चुका है, यानी वो दुखी तो नहीं था। और रानी का ये मानना था कि वो अब दूसरे जन्म में हरा सांप बन गया है उनका प्रेमी, और वो उनसे मिलने आया करता है। इसलिए क्वीन का सख्त नसीहत था सबको कि कोई भी महल में हरे सांप को नहीं मारेगा। ऐसा क्यों था Ruskin bond कभी नहीं जान पाते, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हो जाता है, यानी second world war. War two अचानक से इसलिए आया दोस्तों क्योंकि उस वक्त वॉर स्टार्ट हुआ और वॉर में Ruskin bond के फादर को जाना पड़ा और वो Ruskin bond को क्वीन के महल में नहीं छोड़ पाए। उन्होंने उसे उन्हें दादी के पास छोड़ा। उसके फादर जंग में चले गए थे और उस वक्त उसके फादर रॉयल आर्मी में सेलेक्ट हुए थे। Ruskin bond अपने दादी के साथ इंग्लैंड में रहा करते थे। वहीं से उन्होंने सारी पढ़ाई लिखाई की और उसके बाद वो देहरादून शिफ्ट हो गए। उन्होंने अपनी लाइफ की कुछ वक्त मुंबई में भी बिताई और फिर वो अपनी सेवाएं इंडिया में देने लगे और एक बड़े राइटर के नाम पे आए।
तो ये थी दोस्तों ये स्टोरी जिसका नाम था the room of many colours. मेरी एक्सप्लेनेशन आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं। आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी में, तब तक के लिए।